Hello friends, welcome to Loveinter10 YouTube channel. Loveinter10 YouTube channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? दोस्तों वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये थ्री सवाल, ये थ्री क्वेश्चन आप अपने पार्टनर से करो, आपको पता चल जाएगा कि आपका पार्टनर आपको कितना प्यार करता है, सामने वाला इंसान आपको कितना सच्चा प्यार करता है। ये थ्री क्वेश्चंस करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि उसका इंटेंशन क्या है, कितना वो आपको प्यार करता है। देखो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूं, ये थ्री सवाल, थ्री क्वेश्चन इस तरीके से फ्रेम किए गए हैं, पूरी तरीके से साइकोलॉजिकल वेस्ट हैं। इस तरीके से आपके पार्टनर के ऊपर इम्पैक्ट डालेंगे कि आपको उसका इंटेंशन पता लग जाएगा कि वो आपको वाकई में सच्चा प्यार करता भी है या नहीं। क्योंकि इस दुनिया में बहुत सारे शातिर लोग पड़े हैं, पता ही नहीं लगता है कि वो आपको सच में सच्चा प्यार करते हैं या नहीं करते हैं, कहीं आपको चीट तो नहीं कर रहे हैं। सामने वाले इंसान को पता ही नहीं लगता है कि उसका इंटेंशन क्या है, क्या उसका इंटेंशन रहने वाला है, आगे वो आपके साथ क्या करेगा। तो ये थ्री क्वेश्चंस, थ्री सवाल इस तरीके से फ्रेम किए गए हैं, पूरी तरीके से साइकोलॉजिकल वेस्ट है। अगर आप ये अपने पार्टनर से करते हो तो उसका इंटेंशन, उसका प्यार आपको ज़रूर पता लग जाएगा। ये वीडियो गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों कैटेगरी के लिए है। आप अपने हिसाब से ये क्वेश्चंस अपने पार्टनर से करिएगा, आपको बहुत ही आसानी से उसका इंटेंशन पता लग जाएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए और जानते हैं वो तीन सवाल कौन से हैं और आपको बताते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला सवाल है, सबसे पहला क्वेश्चन आपको अपने पार्टनर से करना है, वो ये है कि आप मुझसे क्यों प्यार करते हो, why do you love me. जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चंस, ये सवाल आपको सामने वाले इंसान से, अपने पार्टनर से करना है कि आप मुझसे क्यों प्यार करते हो। ये सवाल जैसे ही आप उनसे करेंगे तो इसका आंसर देखिए क्या होगा, मैं आपको बताता हूँ इसका आंसर क्या होगा, फिर आगे बात करेंगे। तो देखिए इसका आंसर यही होगा, पता नहीं। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर यही है कि पता नहीं मैं आपसे क्यों इतना प्यार करता हूँ। चाहे लड़का हो या लड़की, वो यही बोलेगा। अगर वो आपसे सच्चा प्यार करता होगा वो यही आंसर देगा इसका। अगर आप ये क्वेश्चंस उनसे करते हैं कि आप मुझसे क्यों प्यार करते हो, why do you love me, तो उसका आंसर यही होगा, पता नहीं मैं आपसे क्यों इतना प्यार करता हूँ। अब देखिए कोई शातिर इंसान होगा वो और तरीके से आपको इसका आंसर दे सकता है। वो कह सकता है कि आप अच्छे लगते हो इसलिए मैं आपसे प्यार करता हूँ, आप बहुत अच्छे लगते हो, या आपका दिल बहुत अच्छा है इसलिए मैं आपसे प्यार करता हूँ। तो ये वो बोल सकता है, ये आंसर दे सकता है, लेकिन रियल में इसका आंसर ये नहीं है। अब देखिए दिल आपको जो बहुत सारी बातें उसकी, जो उसके साथ समय स्पेंड किया है, तो आपको जो उसकी बातें अच्छी लगी, ये उसके कुछ बिहेवियर अच्छे लगे, तो इस तरीके से अभी के टाइम पर उसका दिल अच्छा है, कुछ चेंजअप हुआ तो बाद में क्या वो इंसान आपको अच्छा नहीं लगेगा, या अभी वो इंसान अच्छा है या बाद में वो अच्छा नहीं लगेगा। तो देखिए अच्छे लगने से या आपका दिल सही है, ये इसका आंसर नहीं है, ये प्यार करना नहीं है।
मतलब कि आपके फेस से, आपके जिस्म से या आपके किसी चीज़ से अगर कोई इंसान प्यार करता है तो ये प्यार नहीं है। यहाँ पर इस क्वेश्चंस का आंसर यही है कि पता नहीं मैं क्यों आपसे प्यार करता हूँ, मुझे अंदर ही अंदर फील होता है कि मैं आपसे प्यार करता हूँ, जेन्युइनली लव करता हूँ। इसका आंसर यही आएगा जो यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि पता नहीं क्यों मैं आपसे प्यार करता हूँ। तो ये आप समझ गए होंगे कि पहला क्वेश्चन आप करेंगे तो आपको पता चलेगा कि सामने वाला इंसान अगर ऐसा कहता है तो वो कितना आपसे प्यार करता है। और कोई शातिर इंसान बचना चाहेगा उससे ये आंसर निकलेगा ही नहीं। इस आंसर से आप उसके इंटेंशन को पता लगा सकते हो कि वो आपसे कितना प्यार करता है। तो ये पहला क्वेश्चन हो गया, आप अपने पार्टनर से करते हो तो आपको पता लगेगा कि वो आपसे कितना प्यार करता है। तो यहाँ पर देखिए दूसरा सवाल आपको अपने पार्टनर से करना है, वो ये है कि आपकी फैमिली आपकी शादी किसी और से कराए तो क्या करोगे। जी हाँ दोस्तों, इस सवाल को भी आप ध्यान से समझिएगा। What will you do if your family does your wedding to someone else? अगर आपकी फैमिली आपकी शादी किसी और से कराए तो क्या करोगे? इस सवाल को आप ध्यान से समझिए और फिर आप अपने पार्टनर से करना पूरी तरीके से साइकोलॉजिकल वेस्ट है। इसका आंसर जो निकल के आएगा उसी से आपको उसका इंटेंशन पता लग जाएगा कि वो आपको कितना प्यार करता है। तो देखिए इसका आंसर क्या हो सकता है, क्या है, उसकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका आंसर यही है कि इतनी किसी में हिम्मत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप ध्यान से समझिए इसका आंसर क्या है, इतनी किसी में हिम्मत नहीं है। आप ये क्वेश्चंस करते हो अपने पार्टनर से, आपकी फैमिली आपकी शादी किसी और से कराए तो क्या करोगे? तो इसका आंसर है यही बताता है कि वो आपसे कितना प्यार करता है। देखिए फैमिली शादी चाहे जहां कराए, लेकिन आपका पार्टनर क्या बोल रहा है उससे उसका इंटेंशन पता लगता है, आपके पार्टनर का इंटेंशन पता लगता है कि वो आपसे प्यार करता भी है या नहीं। फैमिली शादी चाहे जहां भी करा दे, लेकिन आपके पार्टनर का इंटेंशन क्या है इस आंसर में छुपा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, इतनी किसी में हिम्मत नहीं है। आपके पार्टनर ने बोला है कि ये हिम्मत वर्ड है जो हिम्मत दिखाता है, ये दिखाता है कि उसके अंदर कितनी हिम्मत है, मतलब कि हिम्मत है उसके अंदर आपको प्यार करने की, चाहे कुछ भी हो वो आपसे प्यार करता है, उसके अंदर ये दम है, ये हिम्मत है, ये वर्ड वो बोल रहा है, ये उसका आंसर है। अब घुमा फिरा के बहुत सारे लोग कुछ भी इसका आंसर दे सकते हैं, लेकिन अगर इस तरीके से आपका पार्टनर खड़ा है आपके साथ, ये बात बोल रहा है, तो वो आपको सच में सच्चा प्यार करता है। ये इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किया गया है कि उसका आंसर जो भी होगा आपके प्रति आता है, फैमिली चाहे जहां शादी कराए तो वो आपसे सच में सच्चा प्यार करता है, चाहता है। तो ये क्वेश्चन दूसरा है, आप ये करके देखिएगा, उसका आंसर जो आता है आप कमेंट में बताइएगा कि वो आपको क्या बोलते हैं। अब बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन के बारे में। तीसरा सवाल आप अपने पार्टनर से करेंगे तो क्या वो आंसर देगा, उससे क्या जाहिर होगा कि वो आपको प्यार करता है या नहीं। तो तीसरा यहाँ पर सवाल क्या है, तीसरा सवाल है आपके पास अंतिम 24 घंटे हों तो मेरे साथ क्या करना चाहोगे? If you had the last 24 hours what would you like to do with me. जी हाँ दोस्तों, आपके पास अंतिम 24 घंटे हों तो मेरे साथ क्या करना चाहोगे। इसको देखिए इस तरीके से पूछना, ऐसे मत पूछ लेना कि आपके पास 24 घंटे हों तो क्या करना चाहोगे, ऐसे नहीं। आपको इसको ध्यान से समझो, आप चाहे लड़के हो या लड़की, आप इस तरीके से पूछना, आपके पास 24 घंटे हों तो मेरे साथ, यानी कि आपको यहाँ पर अपने साथ लगाना है कि मेरे साथ आप क्या करना चाहोगे। तो देखिए इसका आंसर क्या मिल सकता है, इसके आंसर बहुत सारे लोग अपने तरीके से दे सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आंसर की बात करते हैं तो सबसे अच्छा यहाँ पर जेन्युइन आंसर यही हो सकता है, अगर कोई प्यार करता होगा तो वो यही आंसर देगा कि आपकी गोद में दम तोड़ना चाहूँगा या चाहूँगी। इसको दोनों तरीके से फ्रेम किया गया है, लड़का या लड़की, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो इसका आंसर निकल के यही आता है कि आपकी गोद में दम तोड़ना चाहूँगा या चाहूँगी। ये अगर आप ये क्वेश्चन करते हैं अपने पार्टनर से, यहाँ पर कोई लड़का होगा तो वो ये बोल सकता है कि मैं आपके साथ फिजिकल होना चाहूँगा, आपसे प्यार करना चाहूँगा, आपके साथ बैठूँगा, आपके साथ प्यार करूँगा, आपके साथ घूमूंगा। तो इस तरीके से बहुत सारे लोग आंसर दे सकते हैं इसका। लेकिन अगर कोई इंसान जेन्युइनली लव करता होगा वो यही इसका आंसर देगा कि आपकी गोद में दम तोड़ना चाहूँगा या चाहूँगी, आपके साथ चौबीसों घंटे मैं बिताना चाहूँगा, आपके साथ मैं हर समय बैठूंगा, चौबीसों घंटे जितना भी वक्त बच रहा है मैं आपके साथ ही बैठूंगा, कहीं नहीं जाने वाला, बस मैं आपको ही देखता रहूँगा या देखती रहूँगी। इस तरीके से जेन्युइनली सवाल होंगे कोई इंसान आपको सच में सच्चा प्यार करता होगा तो। तो इन तरीकों से पता लगा सकते हो, जाहिर कर सकते हो कि उसका इंटेंशन क्या है। ये सवाल पूरी तरीके से साइकोलॉजिकल बेस्ड है, सामने वाले का इंटेंशन आपको पता ही लग जाएगा, वो कितना भी शातिर क्यों ना बने। इस तरीके से आंसर आएंगे तो आप पता लगा सकते हैं, घुमा फिरा के वो और कुछ बोलता होगा जिनका कोई मतलब नहीं बनता होगा, इस सवाल से रिलेट नहीं खाते होंगे, तो आप समझ सकते हैं वो इंसान आपसे प्यार नहीं करता है, वो बस आपको यूं ही घुमा रहा है, आपको यूं ही उलझा रहा है। मेरा ये वीडियो का बनाने का इंटेंशन यही था कि बहुत सारे लोगों को पता नहीं लग पाता है कि सामने वाला इंसान, उनका पार्टनर उन्हें जेन्युइनली लव करता है, सच्चा प्यार करता है भी है या नहीं करता है। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और एंड में भी तक आपने और वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन करके ऑन कर लीजिएगा ताकि इस तरह की आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहे। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आपकी कोई भी कमेंट वगैरह है लव लाइफ को लेकर प्रॉब्लम्स हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आपको अवश्य दिया जाएगा। और एंड में अभी तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं। यदि आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं तो Callme4 application के द्वारा मुझसे बात कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, धन्यवाद दोस्तों।